Welcome to my channel मेरा नाम है Advocate Anubhav Tyagi और जैसा कि हम देख रहे हैं कि इस टाइम कोविड क्राइसिस काफ़ी ज़्यादा है इंडिया में और एसेंशियल चीज़ों की बहुत ज़्यादा कमी हो रही है, बहुत प्रॉब्लम हो रही है। एसेंशियल चीज़ें जैसे कि oxygen cylinders, concentrators, medicine, vaccines, इन सब चीज़ों की काफ़ी शॉर्टेज है और लोग काफ़ी परेशान हैं इन सब चीज़ों को लेने में। लोग लाइंस में लगे रहते हैं। बहुत बारी ऐसा होता है कि बहुत घंटे लाइन में लगने के बाद भी एसेंशियल चीज़ें उनको नहीं मिल पा रही हैं और अगर मिल भी पाती हैं तो काफ़ी ज़्यादा रेट पे वो मिलती हैं, डबल अमाउंट पे मिलती है और लोग काफ़ी ज़्यादा ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं इन सब चीज़ों की। हम न्यूज़ में भी देखते हैं कि अलग अलग स्टेट्स में पुलिस रेड कर रही है ऐसी ऐसी जगहों पर और वहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एसेंशियल चीज़ें जो हैं पकड़ी जा रही हैं। तो इस वीडियो में मैं ये बात करने वाला हूँ कि अगर कोई इस तरह से पकड़ा जाता है एसेंशियल चीज़ों की ब्लैक मार्केटिंग करते हुए तो उसके ऊपर कौन-कौन से सेक्शंस लगते हैं, कौन-कौन से ऑफेंसेस बनते हैं और क्या ऐसे केस में bail मिल पाती है या नहीं। तो अगर पुलिस को कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है कि किसी जगह जो एसेंशियल चीज़ें हैं उनकी होर्डिंग हो रही है, ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, काफ़ी ज़्यादा रेट पे उन चीज़ों को बेचा जा रहा है, तो पुलिस वहाँ पर जाती है और वहाँ पर रेड करती है और रेड के टाइम पे जो भी सस्पेक्टेड लोग होते हैं उन लोगों को अरेस्ट कर लिया जाता है और उनकी बिलोंगिंग्स को और वहाँ पर जो भी चीज़ें होती हैं, जिन चीज़ों की ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, उनको पुलिस सीज़ कर लेती है। उसके बाद उसमें उस ऑफेंस में जो है एफआईआर रजिस्टर होती है और उसमें जो सबसे मेन सेक्शन है वो लगता है 420 ऑफ आईपीसी। 420 ऑफ आईपीसी कहता है कि आप किसी को चीज़ चीट करके डिसऑनेस्टली अपना प्रॉफिट कमा रहे हो, अपना एडवांटेज उस उस चीज़ उस बंदे से ले रहे हो, उस पर्सन से ले रहे हो, तो ऐसे ऑफेंस ऐसे ऐसा जो केस होता है उसमें 420 ऑफ आईपीसी लगता है। उसके बाद आता है 269 ऑफ आईपीसी। 269 ऑफ आईपीसी कहता है कि अगर आप किसी नेग्लिजेंट एक्ट एक्ट की वजह से किसी डिज़ीज़ को बढ़ा रहे हो तो आपके ऊपर 269 ऑफ आईपीसी लगता है। उसके बाद लगता है section 188 read with section 3 of epidemic diseases act. इस टाइम पूरी कंट्री में एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट लगा हुआ है और जो सेक्शन थ्री है वो ये कहता है कि आप गवर्नमेंट का जो ऑर्डर है according to the epidemic diseases act, अगर आप उसका वायलेशन करते हो तो in accordance with section 188 of IPC आपको पनिशमेंट uh, मिलेगी। उसके बाद आता है एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट। इस टाइम uh, जो है ये सारी चीज़ें oxgen concentrator, सिलेंडर्स, मेडिसिन्स और थर्मोमीटर्स, ऑक्सीमीटर्स वगैरह जो हैं काफ़ी एसेंशियल हैं कोविड के टाइम पे और ये एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के अंडर भी सेक्शन थ्री जो है एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट का, वो प्रिस्क्राइब करता है पावर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की टू फ्रेम रूल्स जो प्रोडक्शन है, स्टोरेज है या सेल्स एसेंशियल कमोडिटीज़ की वो किस तरह होगी। और सेक्शन सेवन जो है वो प्रिस्क्राइब करता है पनिशमेंट कि अगर कोई सेल, स्टोरेज या फिर प्रोडक्शन किसी एसेंशियल कमोडिटी की जो है वो कॉन्ट्रावेंशन में हो रही है सेक्शन थ्री की, तो उसमें वो सेक्शन सेवन जो है पनिशमेंट प्रिस्क्राइब करता है। तो section seven of essential commodities act कहता है कि ऐसे ऑफेंसेस में up to seven years of imprisonment मिलती है और सेक्शन 420 ऑफ आईपीसी भी आ, कहता है कि उसमें 420 अगर आप कमिट करते हो तो आपको सेवन इयर्स तक की पनिशमेंट हो सकती है। सो, ये दोनों ऑफेंस जो हैं, हैं ये दोनों ही नॉन बेलेबल ऑफेंसेस हैं। पुलिस के पास इन ऑफेंसेस में bail देने का कोई भी राइट नहीं है, आ, कोई भी पावर नहीं है। तो ऐसा अगर जब रेड होती है ऐसे ऑफेंसेस बनते हैं एफआईआर में, उसके बाद जो सस्पेक्टेड पर्सनस होते हैं, जो अक्यूज्ड पर्सनस होते हैं, उनको जेल में भेज दिया जाता है। और उसके बाद अगर वो चाहें तो bail के लिए उनको कोर्ट में अप्लाई करना होगा। कोर्ट में bail एप्लीकेशन फ़ाइल होती है और उसके बाद ही उन्हें bail मिल सकती है।